Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जो मैं आपको ये स्वेटर दिखा रही हूँ, इसका मैं पार्ट वन जो है अपलोड कर चुकी हूँ। ये शोल्डर तक स्वेटर बन चुका है, यानी कि मैंने नेक से स्टार्ट किया है ये और शोल्डर तक ये बन चुका है। पिछले वीडियो में मैं इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप सारा दिखाया है, तो वहाँ से जाके आप इसका पार्ट वन देख लीजिए और आराम से इसको बना लीजिए। और फ्रेंड्स, इसको मैंने दो सर्कुलर नीडल पर डाला है ताकि इसको आप आराम से देख सक, देख सकें। ये देखिए, अब मैंने पूरा खोल के इसको दिखाया है, दो सर्कुलर नीडल पर ये पूरा आया है। तो 80 सेंटीमीटर की सर्कुलर नीडल है एक, और दो पे आप देख लीजिए बहुत बड़ा ये बना है। तो चलिए इसका नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका डिवाइडेशन बना लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला जो पोर्शन है फ्रंट पोर्शन सबसे पहले, उसके बाद फ्रेंड्स ये बाजू के फंदे हैं, उसके बाद देखिए ये इसकी बैक पोर्शन आएगा, बैक साइड का जो होता है, उसके बाद आएगा इसका फिर से बाजू, ये देखिए, और उसके बाद फिर से आपका फ्रंट पोर्शन, यानी कि ये मैंने इसके डिवाइडेशन बना लिया। मैं आपको फंदे बता देती हूँ, मैंने लिखा हुआ है कि इतने कितने कितने फंदे रखे हैं, तो उसी हिसाब से इसका आप डिवाइडेशन बना लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये जो है इसका डिवाइडेशन बनाया है फंदों का, जो मैंने इसमें किया है, मार्कर लगाए हुए हैं। तो मैं बता दूं कि आपको 415 फंदे थे हमारे पास टोटल इसमें स्वेटर में। तो हमने कैसे डिवाइड किया है, फ्रंट साइड के लिए हमने 56 छप्पन प्लस नाइन बटन पट्टी के फंदे हैं हमारे। तो टोटल फंदे हमने जो फ्रंट जो पार्ट पहला है हमारा उसके 65 रखे हैं। उसके बाद आता है बाजू, बाजू के हमने देखिए 88 88 फंदे रखे हैं। और उसके बाद आता है बाजू के बाद बैक साइड, बैक साइड के 109 फंदे रखे हैं। उसके बाद फिर से आर्म आता है, बाजू आता है, उसके फिर से उतने ही फंदे जो हमने पहले रखे थे, 88 फंदे हैं। और बाद में आता है फ्रंट साइड, जो सेकंड वाला आएगा हमारा, ये पहला वाला फ्रंट साइड है, जो सेकंड फ्रंट साइड, तो उसमें फिर उतने ही फंदे रखे हैं जो हमने पहले वाले में रखे हैं। ये देखिए 56 प्लस नाइन बटन पट्टी के और टोटल ये 65 फंदे। तो इसका अगर हम जोड़ बनाते हैं तो ये हमारे पास 415 आता है। तो मैंने ये डिवाइड कर लिया है, तो चलिए आगे बताती हूँ आपको। देखिए अब हम फ्रंट साइड के पल्ले और बैक साइड का जो पल्ला है ये हम इकट्ठे कर लेंगे इनके फंदे, और बाजुओं के जो हमारे फंदे होंगे वो हम सेपरेट कर देंगे, बाजू में बाद में बुने जाएंगे। तो क्या करते हैं कि ये वाला जो है यहाँ से फ्रंट साइड के फंदे हैं यहाँ तक पैंसठ फंदे, तो ये मैं बुन लेती हूँ। इसको आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से बुनिए, तो थोड़ा मैं अभी आपको दिखाती भी हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बटन पट्टी के फंदे मैंने बुन लिए हैं। यहाँ पे अपना डिज़ाइन आप वैसे ही रखोगे जैसे आप बुन रहे हैं। अगर आप चाहें तो डिज़ाइन चेंज भी कर सकते हैं, नीचे वाला कुछ और आप बना सकते हैं, जैसे कि आपका ये शोल्डर तक का बुना गया है तो आप नीचे वाले और भी डिज़ाइन आप डाल सकते हैं। ये देखिए तीन फंदे सीधे बुन लिए मैंने, जैसे हम डिज़ाइन डिज़ाइन इसमें कर रहे थे वही हम करेंगे। ये देखिए ऐसे, और ये सारा यहाँ तक बुन लेती हूँ मैं पैंसठ फंदे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, पैंसठ फंदे जो हैं फ्रंट साइड के मैंने अपने डिज़ाइन के हिसाब से बुन लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए मार्कर है, यहाँ से हमारे स्टार्ट होते हैं ये वाले जो फंदे हैं, ये बाजू के फंदे हैं एटी एट stitches. तो ये फंदे जो बाजू वाले हैं ये हम सुई धागे पे उतार लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें बाजू जो हैं वो बाद में बनेंगी। अभी हमारा ये हम इसको जो हमारे फ्रंट पार्ट हैं और बैक पार्ट है इसको आपस में जोड़ के हम बनाएंगे। ये देखिए इस पे सुई धागे पे ये जो बाजू के फंदे हैं यहाँ तक अट्ठासी फंदे ये उतार लीजिए। ये देखिए मैं भी उतार लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये बाजू के फंदे मैंने सारे धागे पे उतार लिए हैं यहाँ तक, आप यहाँ देख सकते हैं ये सेकंड मार्कर है, यहाँ तक हमारे बाजू के फंदे सारे ऐसे धागे पे आ जाएंगे। अब ये मार्कर उतार देंगे हम। अब फ्रेंड्स ये वाला जो पोर्शन है ये हमारा बैक साइड का पोर्शन है। ये देखिए ये पूरा यहाँ तक, ये ग्रीन मार्कर तक इसको हम बुनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम बैक साइड जब अटैच करने से पहले हमें क्या करना है कि थोड़े से फंदे हमें यहाँ पे कास्ट ऑन करने हैं, क्योंकि जब हम फ्रंट और बैक को इसमें करते हैं, अटैच करते हैं, तो हमें कुछ के फंदे इसमें डालने पड़ते हैं, नहीं तो ये बहुत टाइट बन के आता है, तो जो कि बहुत दिक्कत हो जाती है। देखिए इसमें मैं अपने डिज़ाइन के हिसाब से फंदे इंक्रीज़ करूँगी, तो आप आठ या दस फंदे इसमें डाल सकते हैं एक्स्ट्रा। तो डाल लेते हैं, आठ फंदे डाल रही हूँ मैं यहाँ पे, इससे मेरा डिज़ाइन भी सेटल हो जाएगा। ये देखिए वन कास्ट ऑन करेंगे, टू, थ्री, four, five, six, seven और ये एट। ये देखिए आठ फंदे इसमें मैंने कास्ट ऑन कर लिए हैं। इससे मेरा इधर बीच का जो डिज़ाइन है वो भी सेटल हो जाएगा और मेरे फंदे भी ये इंक्रीज़ हो गए। तो आप आठ से लेकर दस तक फंदे बड़े स्वेटर में इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं, इसका अगला पोर्शन जोड़ते हैं। देखिए फंदे कास्ट ऑन करने के बाद ये जो बाजू वाला पोर्शन है इसको हम ऐसे कर देंगे। सीधी सिलाई हमारी आ रही है, ये देखिए ऐसे इसको हम, ये यहाँ पे फंदे निकल गए हैं थोड़े से, मैं इसको सही कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये फंदे इसमें डाल लिए हैं। बाजू वाला पोर्शन जो ऐसे इसको हम कर देंगे, ये देखिए ऐसे आ जाएगा ये। इसके धागे हम धागे में डाल चुके हैं फंदे। तो आगे का हमारा देखिए कैसे करेंगे हम, ये जो हमने फंदे कास्ट ऑन किए हैं इसको देखेंगे ऐसे सीधे होने चाहिए ये। और यहाँ से आप देखेंगे कि अगला फंदा हमारा क्या आ रहा है, तो ये आ रहा है उल्टा, तो आप इसको उल्टा ही बुनिए। ये हम बैक साइड इसमें जोड़ने जा रहे हैं, बैक साइड अटैच कर रहे हैं, ये देखिए। तो नेक्स्ट जो आपका पैटर्न है फ्रेंड्स उसको आप वैसे का वैसे ही चलाइए। ये देखिए जैसे तीन फंदे हैं ये सीधे और एक फंदा हम ऊपर से निकालेंगे। ये पैटर्न वैसे का वैसे चलाएंगे। और फ्रेंड्स जो बीच के फंदे हमने कास्ट ऑन किए हैं ये वाले, इनको हम, इनको भी पैटर्न में चेंज करेंगे, पर हम इसको पहले इसकी सिलाइयाँ डाल लेते हैं फिर करेंगे। तो ये पैटर्न बुनते हुए आप इसमें ये जो आपका बैक साइड है यहाँ तक आप कंप्लीट कर लीजिए, मैं भी कर लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स बैक साइड के एक सौ नौ फंदे जो हैं वो मैंने बुन लिए हैं, ये लास्ट फंदा है, देखिए ये बुन लेते हैं। अब ये हमारे पास आगे के नेक्स्ट फंदे जो हैं ये बाजू के हैं, ये देखिए यहाँ तक अट्ठासी stitches. तो बाजू के फंदे फिर से हम सुई और धागे में डाल के रख सक रख लेते हैं। ये सेकंड बाजू है, पहली हमने डाल लिए थे, ये देखिए ये सारे फंदे जो हैं ये धागे पे डाल के रख लेंगे। ये देखिए तो ये यहाँ तक मैं फंदे बाजू के जो हैं धागे पे डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स बाजू के फंदे जो हैं ये मैंने सारे सुई धागे पे कर दिए हैं यहाँ पे, ये देखिए। अब हमारे पास यहाँ बचते हैं ये सेकंड फ्रंट साइड है जो हमारी, उसके फंदे हैं। तो यहाँ से हम इसको निकाल देंगे मार्कर को। अब यहाँ से देखिए क्या करेंगे, ये फ्रंट साइड को जोड़ना है इसके साथ, तो फिर से हमें आठ फंदे इसमें इंक्रीज़ करने हैं। जैसे हमने उधर को जोड़ा था तो हमने किए थे फ्रंट साइड के बाद जब हमने बैक साइड जोड़ा था तो किए थे, तो यहाँ पे भी हमें करने हैं। यहाँ हमारी बाजू है वहाँ पे हमें ये करना ही है। वन two, three, four, five, six, seven और ये एट। ये देखिए आठ फंदे मैंने यहाँ पे कास्ट ऑन कर लिए हैं। अब ये बाजू जो है इसको ऐसे कर देंगे हम, देखिए ऐसे। इसको यहाँ नीचे वाली साइड नहीं करेंगे, इधर को करेंगे हम, अपनी साइड इसको कर लेंगे बाजू को। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसका जो है फ्रंट पार्ट अटैच करेंगे। ये देखिए ऐसे ही सीधे फंदे रखेंगे और बाजू को अपनी तरफ इधर को कर लेंगे। और यहाँ पे आगे जैसे फंदे हैं वैसे आप अपना डिज़ाइन डालिए। ये देखिए यहाँ पे उल्टे फंदे हैं तो मैं उल्टे फंदे बुनने जा रही हूँ। ये देखिए अब ये डिज़ाइन हम आगे ये जो है पल्ला इसका वैसे का वैसे कंटिन्यू करेंगे जैसे हम पीछे करते आ रहे हैं। ये देखिए ये सारा मैं यहाँ तक बुन लेती हूँ, अपना डिज़ाइन कंटिन्यू करते हुए फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अब फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ कि डिवाइडेशन करने के बाद ये कैसा दिखेगा। ये देखिए ये इसका नेक पोर्शन है ऊपर ऊपर का। अब मैं यहाँ से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इधर ये इसका बाजू है जो हमने निकाल लिए फंदे धागे पे, ये हम बाद में बुनेंगे। अब यहाँ से आप देखिए ये हमारा फ्रंट पोर्शन है, ये बैक पोर्शन है, ये हमने इकट्ठे कर लिए हैं। ये देखिए ये इकट्ठा बुना जाएगा जैसे मैंने आपको बताया था। ये हमारे फ्रंट पोर्शन है, ये बैक है इसका। यहाँ से भी इधर से भी देखिए ये हमने साझा कर लिया है इसको, ये इकट्ठा बुना जाएगा, एक सिलाई पे कर लिया है। और ये है आप, आ, हमारी सेकंड बाजू। ये देखिए ये हम बाद में बुनेंगे। तो चलिए मैं आगे थोड़ा सा बताऊंगी इसका, बाकी ये बहुत इजी है आगे चल के। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसका डिवाइडेशन आपको अच्छी तरह से बता दिया है। अब सिर्फ रहा है ये जो बीच के फंदे हैं इसको हमने कैसे एडजस्ट करना है, कैसे बुनना है। तो ये इसकी देखिए रॉन्ग साइड की सिलाई है, तो ये यहाँ से स्टार्ट कीजिए और <clears throat> अपने डिज़ाइन के हिसाब से यहाँ तक बुन लीजिए, यहाँ तक। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करेंगे। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये फंदे जो हैं अपने पैटर्न के हिसाब से बुन के कंप्लीट कर लिए हैं। तो यहाँ पे आप देखिए मैं यहाँ पे आने वाली हूँ। तो अभी ये सीधे फंदे हैं तो सीधे बुन लेते हैं, जैसे हमारा पैटर्न चल रहा है वैसे चलाएंगे। ये देखिए ये ये अब हमारे पास है जो हमने आठ फंदे इसमें कास्ट ऑन किए हैं। तो फ्रेंड्स ये जो फंदे हैं आठ जो आपके कास्ट ऑन हो रखे हैं, इनको आप उल्टा बुनेंगे एक एक करके। इसको थोड़ा सा आप ऐसे लूज़ करें पहले, और फिर आराम आराम से बुना जाएगा ये। देखिए ऐसे इसको पीछे की साइड, ये देखिए इसको थोड़ा सा ऐसे पीछे को लूज़ करेंगे तो फ्रंट से आप इसको उल्टा आराम से बुन लेंगे। ये जो आठ फंदे आपने इसमें कास्ट ऑन किए हैं ये सारे रॉन्ग साइड से आपने अभी उल्टे बुनने हैं, क्योंकि अभी ये इस पर डिज़ाइन नहीं पड़ सकता है। राइट साइड में आएंगे तब इस पर हम डिज़ाइन डालेंगे। अभी इसको हम उल्टे बुन के कंप्लीट करते हैं। और नेक्स्ट भी जो आपके पास फंदे हैं वो भी आप उल्टे बुनिएगा। ये देखिए इसको पीछे से थोड़ा सा ऐसे लूज़ करें और ये इजीली बुना जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये आठ फंदे कंप्लीट कर लिए बुन के, और आगे के आपके फंदे जैसे हैं आप वैसे बुन लीजिए डिज़ाइन के हिसाब से। ये देखिए ये आपके पास हैं यहाँ पे तीन फंदे ये सीधे हैं, तो इधर से आपके उल्टे ही आएंगे, तो उल्टे बुन लीजिए। जो सारा है ये डिज़ाइन के हिसाब से आप अपना बुन के कंप्लीट कीजिए। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये पूरी सिलाई जो है डिज़ाइन के हिसाब से बुनिए, और यहाँ पे फिर से आपके पास ये फंदे होंगे, ये जो आपने इसमें कास्ट ऑन किए हैं ये उल्टे बुन लीजिए और सारी सिलाई यहाँ पे कंप्लीट कर लीजिए। ये मैं कर लेती हूँ रॉन्ग साइड वाली, फिर मैं राइट साइड में आपको डिज़ाइन इसका बताऊँगी। देखिए फ्रेंड्स, ये उल्टी सिलाई मैंने पूरी कर ली है रॉन्ग साइड वाली। तो यहाँ मैंने ये बटन पट्टी के फंदे बुन लिए हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि आपका पैटर्न वैसे के वैसे चलता रहेगा। ये देखिए इसको आप बिल्कुल भी नहीं वो करेंगे, जैसे ये चल रहा है वैसे ही आप चलाएंगे। ये देखिए ये ऐसे करते हुए आप यहाँ तक आ जाइए, तो फिर मैं यहाँ से आपको पैटर्न की सेटलमेंट बता देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ तक पहुँच गई हूँ अपना पैटर्न बुनते हुए। ये देखिए आगे आप देख लीजिए पैटर्न को कैसे सेटल करना है। ये तीन सीधे फंदे बुन लिए मैंने, अब पांच उल्टे आएंगे, वन टू थ्री और ये फोर और ये फाइव, पांच फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर तीन सीधे आएंगे, जैसे हमारा पैटर्न चला हुआ है, तीन सीधे पांच उल्टे, तो तीन सीधे जिस पे डिज़ाइन आता है हमारा। ये देखिए तीन सीधे आ गए यहाँ पे, और फिर से फ्रेंड्स पांच उल्टे चाहिए हमें, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ये पांच उल्टे हो गए यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन सीधे चाहिए हमें, वन टू थ्री, ये देखिए तीन सीधे हो गए। अब आप देख सकते हैं कि आपका पैटर्न यहाँ पे पूरा एडजस्ट हो चुका है। हमने फंदे ही उसी हिसाब से इसमें इंक्रीज़ किए हैं या कास्ट ऑन किए हैं जितना हमारा पैटर्न भी इसमें सेटल हो जाए, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें साइड सिलाई नहीं आएगी तो फिर अच्छा नहीं लगेगा अगर पैटर्न इसमें सेटल ना हो। तो आप देख सकते हैं कि पैटर्न सेटल हो गया। ये तीन सी, तीन सीधे, पांच उल्टे, तीन सीधे, पांच उल्टे, फिर से तीन सीधे, फिर से पांच उल्टे। तो ये यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लीजिए। फिर मैं यहाँ पे भी आपको इसका पैटर्न की सेटलमेंट बता देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं दूसरी साइड पहुँच गई हूँ। यहाँ पे हमें ये फंदे कास्ट ऑन किए थे। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ चीज़ बता देती हूँ कि जब हमने रॉन्ग साइड की सिलाई डाली थी तो हम ये तीन फंदे जो हैं हमारे सीधे, इसमें से एक फंदा जो हमें धागा घुमा के लेना था वो भूल गए। ये देखिए यहाँ पे है ऐसा। तो हम क्या करते हैं कि अब यहाँ से हम ये इसको ऐसे कर लेते हैं, क्योंकि ये तीन फंदे हमारे हैं इसमें सीधे। ये देखिए यहाँ पे ये भूल गए थे तो मैं यहाँ से उठा रही हूँ और इसको एक सीधा हो गया, ये दो सीधे हो जाएंगे। ये एक्चुअल में पिछली साइड में ये यार्न ओवर वाला फंदा है जो हमने इसको मिस कर दिया था, तो मैंने यहाँ से उठा लिया है। तो यहाँ से ये देखिए पांच उल्टे तीन सीधे, ये देखिए आप देख सकते हैं कि वैसा पैटर्न आ गया है जो हमारा जैसे नीचे वाला है। तीन सीधे हो गए। अब हमें पांच उल्टे करने हैं, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, फिर तीन सीधे करने हमें, वन टू और ये थ्री, तीन सीधे हो गए। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि आपका ये तीन सीधे इधर से दो चार और ये पाँच, पांच फंदे आपके उल्टे आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि फ्रेंड्स आपका पैटर्न जो है दोनों साइड सेटल हो गया है। तो अब आप आराम से इसको बुनते जाइए, जैसे हमने ऊपर इसका पैटर्न बुना है वैसे ही हमें बुनना है। तो इसमें क्या करेंगे कि अब हमारे पास पांच उल्टे रहेंगे और तीन सीधे रहेंगे, तो यही पैटर्न आपका आगे तक चलता जाएगा। देखिए आपका पैटर्न ये सीधे फंदों पे है, सीधा फंदे जो तीन हैं इस पे आपका पैटर्न चल रहा है। बाकी तो आपको पांच जो उल्टे फंदे बुनने हैं तो वो ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये मैं रो कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, अब आपका इसमें डिज़ाइन सेटल हो चुका है। आप यहाँ से देखिए, ये आपका साझा हो चुका है, यानी कि फ्रंट साइड के पल्ले और बैक साइड का आप इसमें जोड़ चुके हैं। तो आपको अब अपने पैटर्न के हिसाब से बुनते जाना है आगे आगे, जितनी आपको लेंथ चाहिए हो उतना बुनिए इसको। और फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें अब टोटल कितने फंदे हो गए हमारे। तो यहाँ आप देखिए सिक्सटी फाइव पैंसठ फंदे इस वाली साइड के फ्रंट पल्ले के, ये वाले के, और सिक्सटी फाइव सेकंड पल्ले के। और ये जो आपका बैक साइड का पल्ला है इसके लिए हमने लिए हैं एक सौ नौ फंदे। और फ्रेंड्स यहाँ पे ये हमने बढ़ाए हैं, ये देखिए आठ फंदे यहाँ पे बढ़ाए हैं और आठ फंदे हमने यहाँ पे इंक्रीज़ किए हैं। तो अगर इन सबका ये टोटल बनाएं तो दो सौ पचपन फंदे हमारे इसमें हो चुके हैं। ये देखिए, जो कि हमें ऐसे बुनते जाना है। ये देखिए अपने पैटर्न के हिसाब से ऐसे इधर को ऐसे ऐसे करके ये आपका साझा बन जाएगा। जो पिछला साइड है और फ्रंट साइड है ये आपके इकट्ठे बुने जाएंगे। तो ये बुन लीजिए, आपको जितनी लेंथ चाहिए हो। मैं भी बुन लेती हूँ और मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इसमें कितनी लेंथ रखी है। उसके बाद हम बाजुएं भी इसकी बनाएंगे। तो ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने शोल्डर से लेके नीचे तक की जो लेंथ है इसकी स्वेटर की कंप्लीट कर ली है। अब मैं आपको इसको मेज़र करके बता देती हूँ। ये मैं शोल्डर से यहाँ नीचे तक माप रही हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे पास इसकी साढ़े चौदह इंच मैंने इसको बुना है। तो अगर सेंटीमीटर में देखा जाए तो सैंतीस सेंटीमीटर मैंने इसको बुना है। तो यहाँ से तो आपको दिख रहा है, नीचे से दिख नहीं रहा होगा। तो थोड़ा सा मैं इसको इधर को करती हूँ। ये देखिए ऐसे मैं करूँगी तो आपको ये दिखेगा। तो मैं इसकी नीचे तक यहाँ पे माप रही हूँ तो थोड़ा सा खींच जाता है तो इधर उधर हो जाता है। ये देखिए साढ़े चौदह इंच इसकी लंबाई है, सैंतीस सेंटीमीटर लगभग है ये। तो आप अपने हिसाब से जितनी आपको लेंथ चाहिए आप उतनी बनाइए। इसमें मैं नीचे छोटा सा बॉर्डर भी बनाऊंगी, तो उसी हिसाब से आप अपनी लेंथ बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे मैं आपको बता देती हूँ इसमें कैसे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने पहले इसका वीडियो देखा है तो पूरा वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि ये हमारे टोटल फंदे जो हैं राउंड में जो हम ये बुन रहे हैं, तो हमारे पास दो सौ पचपन फंदे हैं ये टोटल। तो फ्रेंड्स अब आगे हमें बॉर्डर बनाना है तो हम आ, हमेशा बॉर्डर के लिए थोड़े फंदे घटाते हैं। जैसे हम नीचे से अगर बॉर्डर से स्टार्ट करते हैं, पहले हम कम डालते हैं फंदे, फिर ऊपर से थोड़ा सा बढ़ाते हैं। तो उसी हिसाब से टॉप टू डाउन बना रहे हैं, तो आगे बॉर्डर बनाने जा रहे हैं तो कुछ फंदे हम यहाँ से घटाएंगे। तो फ्रेंड्स दो सौ पचपन फंदे इसमें हैं, तो मैंने इसमें घटा लिए हैं। तो मैंने दो सौ पच्चीस फंदे रखे हैं, तीस फंदे मैंने घटा लिए हैं। तो घटाने का तरीका बहुत ईजी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका ये पैटर्न जो चल रहा है, यहाँ पे आप आपने तीन का एक वाली एक रो आती है, तीन हमारे पास फंदे होते हैं, उसमें हम तीन ऊपर से उल्टाते हैं एक फंदे को। मैं सीधी साइड से आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये मैंने रो डाली है अभी, जिसमें हमने तीन फंदे बुने थे और ऊपर से एक फंदा पलटाया था, तो उसमें हमारा एक फंदा कम हो जाता है। तो उल्टी साइड में हम यहाँ पे जाली डाल के वो फंदा बढ़ाते हैं। तो इसमें फ्रेंड्स हम नहीं बढ़ाएंगे तो हमारे फंदे ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे। तो मैं यहाँ आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए इसके जो पैटर्न है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सताईस अट्ठाईस उनतीस और ये तीस पैटर्न है। तो फ्रेंड्स ऑटोमेटिकली इसमें तीस फंदे कम हो गए हैं। तो आप भी इसमें ऐसा करेंगे, आपको घटाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका पैटर्न भी अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ से आप सीधा इसका ये वाला एक ये सिलाई डाल के आपका एक एक फंदा अपने आप कम हो जाएगा। तो फंदे मैंने कम कर लिए हैं, दो सौ पच्चीस फंदे रह गए हैं। तो फ्रेंड्स जितने भी आप फंदे रखो आपको ओड नंबर के फंदे रखने हैं, क्योंकि तभी आपका इधर से सीधा है तो उधर भी आपका सीधा आएगा, यानी कि उल्टे एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर हम डालेंगे, इधर से सीधा है तब उधर भी आपका सीधा आना चाहिए, सेम टू सेम। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हम आगे क्या करेंगे मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको सिलाइयों के बारे में बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सिलाइयाँ चेंज कर ली हैं, मैंने यहाँ पे ग्यारह नंबर की सिलाइयाँ इसमें लगाई हैं। ऊपर हमने सारा दस नंबर पे बुना है। तो बॉर्डर में हम जैसे बारीक सिलाइयाँ थोड़ी यूज़ करते हैं, नंबर यूज़ करते हैं, तो मैंने यहाँ पे ग्यारह नंबर की ये सिलाई सर्कुलर नीडल डाल ली है। इसी में हम, हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसको। देखिए फ्रेंड्स इसकी रॉन्ग साइड में हम यहाँ पे मैं जो बटन पट्टी के फंदे हैं वो मैंने बुन लिए हैं। अब नेक्स्ट सिलाई फ्रेंड्स इसकी सारी आप उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए आपका तीन फंदों का बनाए हुए दो फंदे ऊपर से आप उन्हें उल्टा लिया है, तो यहाँ पे आपके फंदे ऑटोमेटिकली अपने आप एक एक फंदा लेस हो गया है। तो ये सारी जो सिलाई है ये आप उल्टी बुन के कंप्लीट करेंगे, क्योंकि नेक्स्ट जो हमारा राइट साइड से हम इसका बॉर्डर स्टार्ट करेंगे। तो ये मैं सारी उल्टी बुनते हुए कंप्लीट करती हूँ पूरी रो, और लास्ट में आपका बॉर्डर भी है नौ फंदों का, जैसे इधर है उधर भी वैसे ही है, तो आप बॉर्डर बना लीजिए लास्ट में। तो ये मैं सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं आप अब देखिए मैं यहाँ पे बढ़ा नहीं रही हूँ, तो मैं ऐसे ही बुने जा रही हूँ, सारी उल्टी बुन लूँगी। तो ये मैं बुन लेती हूँ पूरी रो उल्टी, फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि इसमें कैसे करेंगे। इसमें एक्चुअली फंदे उतर गए थे तभी ये उल्टे से फंदे आ रहे हैं, तो दोबारा चढ़ाए मैंने। तो ये मैं कर लेती हूँ सारी उल्टी बुनते हुए कंप्लीट, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स मैंने इसकी ये रॉन्ग साइड की उल्टी सिलाई बुनते हुए कंप्लीट कर ली है। यहाँ मैंने बॉर्डर बना लिया लास्ट में। अब आते हैं इसकी राइट साइड में। अब इसका हम बॉर्डर बुनना स्टार्ट करेंगे। तो बॉर्डर आपको पता है कि ये
एक उल्टे एक सीधे का ही आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बटन पट्टी के फंदे ये बुन लिए हैं, एक सीधा एक उल्टा एक सीधा करते हुए। तो यहाँ पे ये देखिए सीधे तक यहाँ ख़त्म हुआ है। तो यहाँ से हम अपना बॉर्डर जो है एक सीधे एक उल्टे का कंटिन्यू करेंगे। ये देखिए एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा, ऐसे करते हुए ये बॉर्डर हम बनाते जाएंगे। जितना बॉर्डर आपको चाहिए हो, आपने पहले भी बहुत बार बनाया होगा ये उल्टे एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर। तो जैसी हमारी बटन पट्टी होती है वैसा ही हमें बॉर्डर रखना चाहिए, तभी नीचे अच्छा लगेगा बॉर्डर। तो यहाँ पे ये देखिए ऐसे हमारा ये बॉर्डर बुनना स्टार्ट हो गया है। तो ऐसे ही एक उल्टा एक सीधे का बॉर्डर बनाते जाइए। मैं देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें बॉर्डर बुन के कंप्लीट कर लिया है। मैंने सत्रह अठारह सिलाइयाँ लगभग इसमें डाली हैं। तो आप अपने हिसाब से जितना आपको बॉर्डर बनाना हो आप बना सकते हैं। अब मैं आपको इसका बाइंड ऑफ बता देती हूँ जल्दी जल्दी, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं है। तो चलिए बाइंड ऑफ करते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, इसका बाइंड ऑफ आप किसी भी तरफ से कर सकते हैं, सीधी साइड से करिए चाहे उल्टी साइड से करिए, बस आपको एक चीज़ फॉलो करनी है। तो मैं आपको वो बता देती हूँ। ये देखिए ये एस स्टिच है, ये मैंने उतार लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका उल्टा फंदा है तो आपको इसको उल्टा ही बुनना है, बस यही आपको करना है इसमें। और ये फर्स्ट फंदा जो है इसके ऊपर से निकाल देंगे और जो आपका सीधा फंदा है वो आपको सीधा ही बुनना है। तो ऊपर से ऐसे सेकंड फंदा, जो पहले वाला फंदा है वो निकाल देंगे। सिर्फ इतना सा आपको थोड़ा फॉलो करना है। ये देखिए ऐसे। फिर आपका फिर उल्टा फंदा है तो आपको उल्टा ही बुनना है ये वाला फंदा, देखिए ऐसे, और ऊपर से निकाल देंगे। ये फ्रेंड्स इसलिए है कि आपका ये जो बाइंड ऑफ है बहुत सुंदर बन के आएगा। ये देखिए ऐसे आप एक बार करके भी देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे अलग से आता है ये। और फ्रेंड्स अगर आप ये सीधे सीधे बुनते हुए बाइंड ऑफ करेंगे तो आपकी ये चेन सी बन के आएगी जो कि इसकी सुंदरता को बिल्कुल बिगाड़ देगी। तो वो हमने सुंदरता इसकी ख़राब नहीं करनी स्वेटर की, तो हमें ऐसे ही बाइंड ऑफ करना है, इससे बहुत सुंदर आता है। देखिए ऐसे, तो ऐसे ही करते हुए ये बाइंड ऑफ आप कर लीजिए। ये मैं भी कर लेती हूँ। और आपका ये जो पल्ले वाला काम है ये ख़त्म हो गया, ये बाइंड ऑफ हो जाएगा सारा। अब आप भी बना लीजिए और please subscribe, like and share. Thank you.